नमस्कार देब में पप्पु स्वार आपके अपने यूरूप जैनि पप्पु एश्बॉर्स कलम में स्वागत है जैसे कि आपने स्कील पर देखी रहें इस वीडियो में वीडियो में वीडियो से एन्यम दसार 709 पोस्ट के दिदेजिय के दियारी बात करने वाले है इसलिए यह वीडियो हों सभी ए स्टूडेन के लिए बहुत इंपोर्टेंट होने वाली है जो भी जेसी एगन दसार 709 कोस्ट का फांबर है और चार्टे एक कोशली करह पर ये वेकेंसी किलियर हो तो बिना इसकिप के वीडियो को पोड़ा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में सारी जनकारी वनवाउनकर के डिटेल्स में बात करने वाल है और आज फिर से पतना हाइकोट में सुनवाई है और आज पतना हाइकोट फैनल जज्जमेंट जारी करें इस वीडियो में सारी जनकारी वन्वाउंगर के डिडियल्स में बताने वाले हैं किसकी टॉपिक पर आज बहुत होगी और कितने वज़े तक यह केस किलियर हो जाएगा कितने वज़े तक हम लोगों को खुश खबरी देखने को मिलेगा सारी जनकारी वन्वाउंगर के डिड पतना हाइकोट के तरब से बिटेशी एनेम 10709 पोस्ट के रिगानिक अपडेट निकल के आ रहे हैं आपनों वीडियो में बनेर ही है तो दोस्तों आपको इन पता है कल सुनवाई था और सुनवाई के दोरार पीके साई सर एक दिन का डिट ले लिए थे क्योंकि उनके पास कोई भी एविडेश नहीं था तो आज वो एविडेश देंगे तो बहस होगी नहीं अगर एविडेश नहीं देगे तो बहस है पहले ही हम लोग को फैनल जीजमेंट पतना हाइकोट देदेगा इसलिए आप लो आपके डेट में नया भी केस हुआ अभी आप जो भी केस निकालें गे अनिता दि का केस LPA 244 उसका भी शीरियल अमर्ड को थाइस बताङ के अ कैसा भी शीरियल अमर्ड को थाइस बताइगा मतलब सभी केस को मर्ज कर दिया गिया, आज सुनभाई के दौरान, आज बहास के दौरान, आज चार बज़े से पहले पतना अजी को के तरफ से दे दिया जाएगा, जितना LPE हुआँ सभी को कर दिया जाएगा, उसके बाद आपको जो है, क्योंकि 15000 एबब ए च्टूडेंट को रचा हुआ और जोव piece जाते जाते आप सभी ए स्टूडेंट को ज्टूइनिंग ले लिए जाए इसलिए आपको परेशान होने केर सकता नहीं आपको टेंसर लेनी केर सकता नहीं और जिनका काम है गलत नियूज वाइल करना गलत न्यूज बताना तो गलत न्यूज ही बताएंगा कल ही देखे आप सुनभाई हुआ कुछ और बताया कुछ और गया पतना आइकोट में बाज के दोरान कुछ और अपने निकल के आया और लोगों के दोरा किया बताए जा रहा था इसलिए अभी फैन लोग मेरा वीडियो देखेगा और आज हम फिर आपको बता रहे हैं जो आज फैनल जेजमेंट पतना आइकोट को देदेगा तो फिर लोग बताएगा नहीं आज नहीं फिर फैनल जेजमेंट नहीं मिलेगा क्योंकि अफ्पास्ट रूप से आप खुद देखे जो कल सभी केस को मर्ज कर दिया गया था और किस इस्तिती में केस मर्ज होता आपको भी पता होना चाहिए फैनल जेजमेंट आता है उसके बाद ही उससे पहले ही केस मर्ज होता है और आज कोई बहाना जो है पीके साइड सरकने चलेगा आज आईोग कोई नहीं बना पएगा ठेक है आज मुनों कोई नयामोष आयोग नहीं लाईगा । । इसलिए आज 100% ये वेकेंसी किलियर होगा और 100 में 100 जो है आज हम लोग की जीत होगी इसलिए आप लोग को थोड़ा भी टेंसर लेनी केब सकता है थोड़ा भी आपको प्रिसान नहीं होना ठेक है आराम से खाना होना खाके आप लोग रेडी रही और 12 बज़े हम लाइब लाइब आना में 100% आजब केस केलियर हो जीत होगी इसलिए थोड़ा भी अपको प्रिसान नहीं हो जब मेरा वीडियो आता है तभी आप देखिए ठेक है जब हम लाइव आते हैं उसे समय आपको लाइव आना अधर वा इसका आपको वीडियो नहीं देखना किसी का आपको इन्फोर्मेशन को नहीं लेना क्योंकि इफर्मेशन लेते हैं आप भी परःसान होते हैं और हमें भी परिशान हीम डालते हैं इसलिए इन्फर्मेशन ही नहीं लेना है तो अभी जो अपने निकल के आopherίν या रही है यही अपने निकल के आ क्या रहा है यह जो आज पतना हाइकोट में इसका फैनल सुनवाई ही है और आज फैनल जज्मेंट मिल जाए ठीक है अभी भी दोग दिखिया अगा गलत जो है न्यूज बताएंगे जो आज भी जो है फैनल नहीं होगा 15-16 को फैनल होगा 14-15 को फैनल होगा जो कुछ भी बता रहे है वह न्यूज आपको लेना ही नहीं है मेरे दोवारा जो भी न्यूज दिया जाता है ठीक है सई और अंधेटिक न्यूज दिया जाता है जोकि हमें टीम से अपडेट आता हुआ हम आपको भी देते हैं गलत केस क्लियर होगी और आज हम लोग 100% जीत होगी ठीक है तो यही हम आपको इस वीडियो को मादियां से जनकारी देने वाले थे आप लोग समझ गये होंगे तो चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कर और नोट्फिक्शन को शेर कीजिए और वीडियो को जैदा जैदा अपने दोस्तों को भी शेर कीजिए जैसे ही बारे मज़े लाइव आएंगे आपके पास नोट्फिक्शन पहूं जाएगा और अपने भाई के टार्गेट को एचीव किजिए आप लोग अपने भाई के टार्गेट को एचीव नहीं करते हैं क्योंकि यह भाई आप लोग क अपने भाई के टार्गेट को एचीव कीजिए और जितना हो सकते इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेर कीजिए बारा बज़े सभी एश्ट्वन को लाइवाना नहीं बोल लिएगा क्योंकि आज अत्यासिक दीन होने वाले हैं हमारी बती से अरेम भान के लिए और ज